ये classic बुक है जो 1903 में पहली बार पब्लिश हुई थी, as a man think. ये किताब है power of thought के बारे में कि आपके विचार कितने शक्तिशाली होते हैं। ऑथर ने फॉरवर्ड में ही लिखा है कि यह कोई इतनी बड़ी ऐतिहासिक किताब नहीं होने वाली, बल्कि लोगों को केवल सजेस्ट करती है कि they themselves are makers of themselves. जैसा आप सोचेंगे वैसे ही बन जाएंगे अपने विचारों के मुताबिक। ऑथर का कहना है कि माइंड एक बुनकर की तरह है जो इंसान के इनर और आउटर सर्कमस्टेंसेस को क्रिएट करता है। हम बचपन से ही सुनते हैं, जैसा सोचोगे वैसा बनोगे, लेकिन हमने इस पे कभी विचार नहीं किया होगा। इस वाक्य को समझने का ये एक बहुत अच्छा मौका है। तो आइए शुरू करते हैं। जैसे योगी निरंतर कोशिश करते हैं अपने आप को स्पिरिचुअली इम्प्रूव करने के लिए और समय के साथ गॉड लाइक क्वालिटीज़ और कैरेक्टर को पा लेते हैं और अन्य लोगों को भी मार्गदर्शन कर पाते हैं। तो जैसा सोचा वैसा बन गए। अपने thoughts को अगर हम टूल्स समझें तो इंसान टूल्स को यूज़ करके वेपन्स भी बनाता है जो लोगों की जान खतरे में डालते हैं। और आपके thoughts अगर पॉजिटिव हैं तो यही टूल्स यूज़ करके आप ऐसे उपकरण बनाते हैं जो लोगों की जान बचा सकते हैं। इस तरह विचारों को सही इस्तेमाल से इंसान कुछ भी कर सकता है। Man is the master of thought, the moulder of character and the maker and shaper of condition, environment and destiny. Negative विचारों से हम एक ऐसा वायरस बना सकते हैं जो लाखों करोड़ों के लिए घातक सिद्ध हो सकता है। वहीं पॉजिटिव thoughts या पॉजिटिव विचार उन दवाइयों का आविष्कार कर पाते हैं जो लाखों करोड़ों लोगों की जान बचाते हैं। इंसान के पास ही सोचने समझने की शक्ति है जिसका वह उपयोग या दुरुपयोग कर सकता है। लेकिन अहम बात यह है कि जो इंसान ढूंढता है वही पाता है। जैसे कबीर ने कहा, जिन खोजा तिन पाया। जो खोजेगा वही पाएगा। इंसान का दिमाग एक बगीचे के समान भी समझा जा सकता है जिसे मेहनत से सुंदर तो बनाया जा सकता है, या फिर उसे छोड़ दें तो उसमें जंगली पेड़ पौधे पत्तियां उग जाएंगी। अच्छे विचारों के बीच अगर हम डालेंगे तो जहरीले पेड़ पौधे उग ही नहीं सकते।
जैसे एक माली अपने बगीचे का ध्यान रखकर बगीचे को खूबसूरत बनाता है, उसी प्रकार इंसान अपने विचारों को संवार कर अच्छे परिणाम भी पा सकता है। अंदर के विचार या अंदर के विचारों से बाहर की परिस्थितियाँ उत्पन्न होती हैं। जिस पल इंसान को ये ज्ञान हो जाता है कि बाहर की परिस्थितियाँ अंदर के विचारों पर आधारित हैं, वह अपना स्वामी बन पाता है। Good thoughts bear good fruits, bad thoughts bad fruits और सर्कमस्टेंसेस। जैसा बोओगे वैसा काटोगे। इसी से इंसान दुख और खुशी दोनों का अनुभव कर पाता है। एक शुद्ध विचारों वाला इंसान कभी क्रिमिनल नहीं बन सकता। इसी से अंदाज़ा लगाया जा सकता है power of thoughts का। As a man think, men do not attract which they want but that which they are. यानी इंसान उन्हीं चीज़ों को अट्रैक्ट करता है जो उसके विचारों से मेल खाती हैं, जिन विचारों से वो खुद बना होता है। इंसान अपनी परिस्थितियों को तो बदलना चाहता है, पर यह नहीं जाना पाता कि बिना अपने आप को बदले परिस्थितियाँ नहीं बदली जा सकती। एक अमीर आदमी खूब दान पुण्य करता है अपनी सलामती के लिए, लेकिन अपने खान पान रहन सहन में कुछ बदलाव नहीं करता और बीमार पड़ जाता है, खतरनाक बीमारियों का शिकार हो जाता है। इसी प्रकार अपनी परिस्थितियों का खुद जिम्मेदार होता है। Good thoughts and actions can never produce bad results. Bad thoughts and actions can never produce good results. हम अच्छी तरह जानते हैं कि आम के बीज बोएंगे तो आम ही लगेंगे, लेकिन यह ज्ञान हम अपने आप के मानसिक यानी मेंटल और मोरल वर्ल्ड पर अप्लाई नहीं करते। इंसान सोचता है कि वो अपने विचारों को छुपा सकता है, लेकिन यह नहीं जानता कि उसके विचारों से ही उसकी आदतें बनती हैं और वही जन्म देती हैं परिस्थितियों को। डर और अपने आप पर संदेह आदमी को कमज़ोर करता है, जिसके कारण वो असफल होता है, जिसके कारण वो असफल होता है, फेल होता है। वहीं अपने आप से कॉन्फिडेंस बना के, अपने आप में कॉन्फिडेंस पैदा करके इंसान मजबूत बन पाता है और सफलता उसके कदम चूमती है।
A man cannot directly choose his circumstances, but he can choose his thoughts, and so indirectly, yet surely, shape his circumstances. यानी अपने विचार को वो चुन सकता है कि मुझे शुभ विचार डालने हैं या दुर्विचार डालने हैं, पॉजिटिव या नेगेटिव, और यही विचार उसकी डेस्टिनी को शेप करते हैं और उसकी परिस्थितियों को बदलते हैं। The body is the servant of the mind. Impure thoughts आपके शरीर में बीमारी पैदा करते हैं। यही कारण है कि योगी संन्यासी लोग बीमार नहीं पड़ते। रिसर्च भी यही कहती है कि बुरे विचार बॉडी में ऐसे टॉक्सिन्स पैदा करते हैं जो आपको बीमार करते हैं, और शुभ विचार आपको खुश रखते हैं, हैप्पी हार्मोन्स प्रोड्यूस करते हैं और आपको निरोगी बनाते हैं। यही कारण है कि शुद्ध विचारों वाले लोग, उनके चेहरे पर एक अलग ही तेज होता है। लाइफ में एक पर्पस भी होना बहुत ज़रूरी है ताकि सारे विचार उसको पाने के लिए केंद्रित किए जा सकें और बुरे विचारों के लिए जगह न बन पाए। यह एक गोल्डन रूल साबित हो सकता है। जी हाँ, गोल्डन रूल। सेल्फ कंट्रोल के लिए और अपने विचारों को केंद्रित करने के लिए अच्छे विचारों के सहयोग से आप अपने आप को मजबूत कर सकते हैं किसी भी परिस्थिति से लड़ने के लिए और जीवन में सफल होने के लिए। All that man achieves and all that he fails to achieve is the direct result of his own thoughts. The dreamers are the saviours of the world. जो सपने देखते हैं वही अपने सपनों को पूरा करने की कोशिश करते हैं और सफल भी होते हैं। अपने पर विश्वास और कड़ी मेहनत कर सक्सेसफुल बन पाते हैं। गौतम बुद्ध ने आध्यात्मिक राह पकड़ी और उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई। ठीक उसी तरह हर इंसान अपने पर्पस को, अपने एम को, उसकी तरफ एक पॉजिटिव एटीट्यूड से बढ़े तो वह भी सफल रहता है। Calmness of mind is one of the beautiful jewels of wisdom. इसलिए ज़रूरी है कि आप अपने मन को स्थिर रखें और अच्छे विचार आने दें, जिससे आप खुश रहें, स्वस्थ रहें और कामयाब रहें। धन्यवाद। तो इस किताब की समरी आपको अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें ताकि इसी तरह से अच्छी अच्छी किताबों की समरीज आपके मेल बॉक्स तक पहुंचती रहें। धन्यवाद।